Yochanan walked from home to the bus stop at an average speed of 5 kilometers per hour. अब योकानन नाम का एक लड़का था जो कि अपने घर से उसने शुरुआत की और वो अपने बस स्टॉप तक तक गया 5 किलोमीटर्स पर आवर की स्पीड में। तो यहाँ एक्चुअली हम इस पूरे चीज़ को, इस पूरे स्टेटमेंट को जैसे जैसे हम पढ़ते जाते हैं, क्यों ना हम साथ ही साथ इसको विजुअलाइज करने की भी कोशिश करें, साथ ही साथ इसको देखने की भी कोशिश करते हैं कि आखिर यहाँ पे चल क्या रहा है। क्योंकि किसी भी वर्ड प्रॉब्लम में जितने आसानी से हम इक्वेशंस को, जितने आसानी से हम स्टेटमेंट्स को देख पाएंगे, उतने आसानी से हम उसको सॉल्व कर पाएंगे। तो मान लीजिए ये घर है योकानन का और उसने यहाँ से शुरुआत की, अपने घर से शुरुआत की और कुछ डिस्टेंस उसने वॉक करके यहाँ पे कवर कर लिया। ये जो उसने वॉक किया यहाँ पे, ये जो उसने वॉक किया यहाँ पे, इसकी स्पीड थी यहाँ पे, स्पीड थी यहाँ पे 5 किलोमीटर्स पर आवर। इसके बाद तुरंत ही वो अपने स्कूल बस में चढ़ गया and travelled at an average speed of 60 kilometres per hour. और उसके बाद वो अपने बस पे 60 किलोमीटर्स पर आवर की स्पीड से वो जाने लगा and until he got into school, जब तक कि वो यहाँ पे अपने स्कूल ना पहुँच जाए। तो मान लेते हैं कि ये उसका एक नन्हा सा प्यारा सा, नन्हा सा प्यारा सा कुछ स्कूल है, ठीक है, ऐसा कुछ जहाँ पे वो पढ़ने जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे वो बस में था, इतने दूर वो बस में था, बस से वो गया अपने स्कूल तक, ठीक है। यहाँ पे उसकी स्पीड थी, इस बस में उसकी स्पीड थी 60 किलोमीटर पर आवर की। The total distance from his home to school is 35 kilometers. अब जो टोटल डिस्टेंस है उसके घर से लेके, घर से लेके उसके स्कूल तक, वो हमें दे दिया गया है 35, 35 किलोमीटर्स। ये टोटल डिस्टेंस है 35 किलोमीटर्स, ठीक है। And the entire trip took 1.5 hours. और यहाँ से लेके यहाँ तक जो उसको टोटल समय लगा वो 1.5 आवर्स उसको लग गए। तो हमसे देखते हैं कि क्या पूछा गया है यहाँ पे, how many kilometres did Yochanan cover by walking. तो पहली बात तो उसने वॉक करके कितने किलोमीटर्स कवर किए, कितना डिस्टेंस उसने कवर किया, वो हमसे पूछा गया है। और फिर हमसे पूछा गया है कि how many kilometres did he cover by travelling on bus, कि बस में बैठ के उसने कितना डिस्टेंस कवर किया है वो हमें बताना है। तो सबसे पहले तो जो चीज़ हमसे पूछी गई है उसे हम अपना वेरिएबल बना लेते हैं, क्योंकि वो तो हमें पता ही नहीं है, तो क्यों ना उसको एक वेरिएबल से रिप्रेजेंट कर दें ताकि हमको फिर इक्वेशन बनाने में सहायता मिल जाएगी। तो मान लेते हैं कि उसने वॉक करके total W kilometres distance cover की होगी।
यहाँ पे जो उसने वॉक करके टोटल डिस्टेंस कवर की वो W किलोमीटर्स कवर की होगी। और उसी तरीके से जो उसने बस के सहारे बस में बैठकर जो डिस्टेंस कवर की वो हम कुछ मान लेते हैं, ये डिस्टेंस हम कुछ बी किलोमीटर्स मान लेते हैं कि ठीक है, मान लेते हैं कि बस के सहारे वो बी किलोमीटर्स गया होगा। यानी कि यानी कि अगर इसको मैं दिखाना चाहूँ तो यहाँ से यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस हो गई बी किलोमीटर्स, और इससे पहले जो डिस्टेंस उसने वॉक करके कवर की ये डिस्टेंस हो गई डब्लू किलोमीटर्स। ठीक है, तो एक इक्वेशन तो मुझे डायरेक्टली यहाँ से दिखी गई कि डब्लू किलोमीटर्स और बी किलोमीटर्स को मैं जोड़ दूं तो मुझे 35 किलोमीटर्स मिल जाएगा। ये, ये और ये इनको मैं जोड़ देता हूँ आपस में तो टोटल डिस्टेंस मिल जाएगा जो कि 35 किलोमीटर्स दिया हुआ है। तो एक इक्वेशन तो मैं बड़े आराम से यहाँ पे बना सकता हूँ कि W, W plus B, W plus B इतना टोटल किलोमीटर्स जो उसने ट्रैवल किए ये बराबर हो जाएगा, बराबर हो जाएगा 35 किलोमीटर्स के। तो ये हमारी पहली इक्वेशन बन गई। अब यहाँ पे हमें टाइम भी दिया हुआ है, तो चलिए ये सोचते हैं कि इस टाइम को कैसे रिलेट किया जाए चीज़ों के साथ। तो यहाँ स्पीड भी है, डिस्टेंस भी है, टाइम है। तो मुझे लगता है कि आपने शायद फिजिक्स में एक बहुत मशहूर रिलेशन पढ़ी होगी, और वो बस इतनी सी बात है कि जितना भी मेरी स्पीड हो, जितनी भी मेरी स्पीड हो, अगर उसको मैं टाइम के साथ मल्टीप्लाई कर दूं, यानी कि अगर मैं मान लीजिए 10 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से चल रहा हूं और मान लीजिए मुझे 2 घंटे लगे, तो इन दोनों को जब मैं आपस में मल्टीप्लाई कर दूंगा तो मुझे पता चल जाएगा कि मैं कितना डिस्टेंस ट्रैवल कर रहा हूं। ये रिलेशन, ये रिलेशन यहाँ पे हम यूज करेंगे कि distance equals to speed times time. तो यहाँ पे देखिए, अगर तो स्पीड हमें पता है, डिस्टेंस हमने मान लिया है डब्ल्यू किलोमीटर्स, तो मैं इन दोनों के टर्म्स में टाइम को लिख सकता हूँ, क्योंकि इस इक्वेशन में अगर मैं दोनों साइड स्पीड से डिवाइड कर दूं तो मेरे पास आ जाएगा time equals to distance upon speed. तो बस उसी चीज़ का हम यहाँ पे प्रयोग करते हैं और लिखते हैं कि टोटल टाइम जो उसको लगा होगा वॉक करने में वो हो जाएगा डिस्टेंस यानी कि W kilometres divided by speed यानी कि 5 किलोमीटर्स पर आवर के बराबर। अब ऊपर नीचे किलोमीटर्स किलोमीटर्स तो हट जाएंगे, डिवाइड करूंगा मैं किलोमीटर से तो, और वन अपॉन आर इधर बचेगा तो वो आर ऊपर न्यूमरेटर में आ जाएगा, यानी कि डब्ल्यू अपॉन फाइव आवर्स उसको लगे होंगे, डब्ल्यू अपॉन फाइव आवर्स उसको लगे होंगे वॉक करने में। उसी तरीके से अगर मैं बस की जर्नी की बात करूं तो यहाँ पे उसको कितना टाइम लगा होगा, तो फिर से डिस्टेंस अपॉन टाइम, तो बस से उसने, हमने माना है कि बी किलोमीटर्स ट्रैवल किए हैं और उसकी total speed, total average speed थी 60 किलोमीटर्स पर आवर। तो यहाँ से मुझे पता चल जाएगा कि इसको बी अपॉन सिक्सटी आवर्स लगे होंगे बस में।
अब ध्यान देने वाली बात यहाँ बस इतनी सी है कि इस टाइम को, इस टाइम को और इस टाइम को अगर मैं जोड़ दूं तो मुझे पता चल जाएगा कि इस पूरे ट्रिप में कितना टाइम लगा है, और वो मुझे 1.5 आवर्स के बराबर दी हुई है, यानी कि यानी कि W upon five plus B upon sixty ये मुझे दे दी गई है 1.5 आवर्स के बराबर। तो ये मेरी पहली इक्वेशन हो गई और ये मेरी दूसरी इक्वेशन हो गई। तो अब हमने पूरे जो यहाँ पे हमको पूरा स्टेटमेंट दिया था, जो हमारी वर्ड प्रॉब्लम थी, उसको हमने दो इक्वेशंस में ब्रेक कर लिया है। अब फाइनली हमारे पास दो इक्वेशंस आ गए हैं और बस उनको अब हमको सॉल्व करना है और W और B की वैल्यू बतानी है। तो मेन इसको कन्वर्ट करने वाला पार्ट हो गया, अब देखते हैं इसको सॉल्व करने वाले पार्ट में। तो एक काम करते हैं, पहले तो इसको हम थोड़ा सा होल नंबर्स के टर्म में लिखते हैं, इस डिनोमिनेटर से इन चीज़ों को हटाते हैं ताकि हमको फिर सॉल्व करने में आसानी हो जाए। हालांकि आप ऐसे भी सॉल्व कर सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है, लेकिन अपनी आसानी के लिए थोड़ा सा इसमें हम चेंजेस कर देते हैं। तो यहाँ डिनोमिनेटर में अगर मैं एलसीएम लूँ तो यहाँ है 5, यहाँ है 60, तो इनका एलसीएम हो जाएगा 60। 5 को मैं 12 से मल्टीप्लाई करूँगा तो 60 आएगा, यानी कि W को भी मुझे 12 से मल्टीप्लाई करना होगा, तो ये जाएगा 12W। 60 को मैं 1 से मल्टीप्लाई करूंगा तो 60 होगा, तो फिर B को भी मैं 1 से मल्टीप्लाई करता हूँ, यानी कि वैसे ही छोड़ देता हूँ। ये है मेरा 1.5 के बराबर। दोनों साइड अब मैं 60 से मल्टीप्लाई करता हूँ ताकि डिनोमिनेटर से मेरा 60 हट जाए। ऊपर और नीचे 60 से डिवाइड करते ही ये हो जाएगा 1 और इधर हो जाएगा 1.5 टाइम्स 60, यानी 60 का डेढ़ गुना, यानी कि 60 प्लस 60 का हाफ यानी कि 30, यानी कि इसकी वैल्यू आ जाएगी 90 के बराबर। इसको हम सिंपल मल्टीप्लाई करके भी देखेंगे तो हमें 90 मिल जाएगा। तो फाइनली मेरे पास आ गया 12W plus B equals to 90। ये हो गई मेरी इक्वेशन और ये है मेरी दूसरी, आई मीन पहली इक्वेशन जिसको हमको साथ ही साथ सॉल्व करना है। अब इसमें आप किसी भी मेथड का यूज़ कर सकते हैं, किसी भी मेथड का, substitution, elimination, cross multiplication, graphical. लेकिन जब मैं इन दोनों इक्वेशंस को देखता हूँ तो मेरा मन कर रहा है कि एलिमिनेशन मेथड यूज़ करने का, इसलिए क्योंकि यहाँ पे भी है b और यहाँ पे भी है b, तो अगर मैं इन दोनों इक्वेशंस को यहाँ पे सब्ट्रैक्ट कर दूंगा तो b और b तो अपने आप कैंसिल हो जाएंगे, तो मेरे पास जो इक्वेशन आएगी उसमें सिर्फ एक ही वेरिएबल बचेगा w, जिसकी वैल्यू मैं निकाल दूंगा। तो ये तो मेरे लिए बहुत आसान हो गया। तो बस यही काम करते हैं। हम क्या करते हैं, हम क्या करेंगे कि इस ऊपर वाले इक्वेशन में से इक्वेशन वन में से इक्वेशन वन में से इक्वेशन टू को, इसको टू, टू माना था, इसको मान लेते हैं इक्वेशन तीन, क्योंकि टू और थ्री एक्चुअली सेम ही चीज़ है, बस लिखने का तरीका अलग-अलग है। तो फिर इसमें से हम इक्वेशन तीन को सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, और शायद इसीलिए हमने इसको पहले इसमें कन्वर्ट किया ताकि हम फिर इसको आराम से वैल्यू निकाल पाए इसका। तो W यहाँ पे हमको माइनस करना है 12W, W minus twelve W हो जाएगा नेगेटिव इलेवन W के बराबर, B माइनस B कैंसिल हो जाएंगे, मुझे दे देंगे zero, equal to thirty five minus ninety, यानी कि ये आ जाएगा नेगेटिव फिफ्टी फाइव के बराबर। थर्टी फाइव में से नाइन्टी चला जाएगा तो नेगेटिव फिफ्टी फाइव बचेगा। अब दोनों साइड में नेगेटिव इलेवन से डिवाइड कर देता हूँ, तो देखते हैं कि क्या मिलेगा हमें। फिर यहाँ पे ऊपर और नीचे नेगेटिव इलेवन से डिवाइड करूँगा तो ये हो जाएगा वन। इधर अगर मैं ऊपर और नीचे नेगेटिव इलेवन से डिवाइड कर दूंगा तो ये हो जाएगा वन, ये हो जाएगा फाइव। तो यहाँ से मेरी W की वैल्यू फाइव के बराबर हो गई, यानी कि जो डिस्टेंस उसने वॉक करके कवर की थी वो है फाइव किलोमीटर्स के बराबर। अब b तो हम किसी भी इक्वेशन में w की वैल्यू डाल के निकाल सकते हैं। मान लीजिए इस इक्वेशन में ही हम w की जगह यहाँ पे फाइव डाल देते हैं, इसकी जगह फाइव डाल देते हैं। तो अब मैं दोनों साइड फाइव सब्ट्रैक्ट कर देता हूँ, यानी कि माइनस फाइव माइनस फाइव, तो यहाँ से यहाँ से ये और ये कैंसिल हो जाएंगे और b की वैल्यू आ जाएगी थर्टी फाइव माइनस फाइव, यानी कि थर्टी किलोमीटर्स के बराबर। यानी क्या इससे हमें ये समझ में आया कि जो डिस्टेंस उसने वॉक करके कवर की थी वो थी हमारी फाइव किलोमीटर्स और जो डिस्टेंस उसने बस से कवर की वो थी हमारी थर्टी किलोमीटर्स के बराबर। और इनको अगर आप जोड़े भी तो हमें थर्टी फाइव किलोमीटर्स मिल रहा है। और अगर हम यहाँ से W की जगह फाइव रख दें, यहाँ पे B की जगह थर्टी रख दें, टाइम निकाल दें और दोनों टाइम को आपस में जोड़ दें तो हमें वन पॉइंट फाइव आवर्स ही मिलेगा।